नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Health Leader में। और आज के अपने इस वीडियो में मैं एक ऐसे असरदार घरेलू नुस्खे के बारे में बताऊंगी जो हमें माइग्रेन की समस्या से आराम दिलाता है। जी हाँ, जैसा कि हम सभी जानते हैं, आज की तनावपूर्ण जीवन शैली में सिर दर्द आम बात हो गई है, लेकिन जब ये समस्या बढ़ती है तो माइग्रेन बन जाती है। माइग्रेन सामान्य रूप से सिर में होने वाला दर्द नहीं है, बल्कि ये बहुत ही तेज़ दर्द होता है। जब भी माइग्रेन का दर्द हो तो दवाइयों के साथ साथ घरेलू नुस्खे भी ज़रूर अपनाएं। घरेलू नुस्खों से कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है और हमें आराम भी मिलता है। जब भी माइग्रेन हो तो गुनगुने तेल से सिर में मालिश भी ज़रूर करनी चाहिए। ऐसा करने से ब्लड सर्कुलेशन है जो वो सही होता है और काफ़ी हमें आराम भी मिलता है। और अब बात करेंगे घरेलू नुस्खे की, जिसके बारे में मैं वीडियो में बताने वाली हूँ। जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, ये देसी लाल गुलाब के फूल हैं और हमें चाहिए देसी वाले लाल गुलाब की पंखुड़ियाँ। इन पंखुड़ियों को अच्छी तरह से छाया में सुखा के इनका चूरन बना लें और डले वाली मिश्री जिसमें से धागे निकलते हैं उसको भी पीस के उसका चूरन बना लें। एक चम्मच गुलाब की पंखुड़ियों का चूरन और एक चम्मच मिश्री का चूरन मिला के गुनगुने पानी के साथ सुबह और शाम को लेना है। ऐसा करने से माइग्रेन की समस्या से आराम मिलता है। और देसी लाल गुलाब जो होते हैं वो वैसे भी बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। और ये जो घरेलू नुस्खा है इसके बारे में आप सभी को बताएं, ये बहुत ही फ़ायदेमंद हैं। उम्मीद है कि ये वीडियो आप सभी को बहुत अच्छा लगा होगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अपनी सेहत का ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, खुश रहें। धन्यवाद।